मद्यपदेश ATS ने कल खंडवा में बड़ी कारवाई की और एक आतंग की जिसका नाम फेजान बता जा रहा है उसे गिरफतार भी किया चारोपी है उसके भाई मुहमद इमरान हमारे साथ हैं उसे बाचीत करते हैं जिस तरह की गतिविदिया ATS ने बताई है क्या उसमें सनलिप था और आप लोगों को उसके हावभाव से उसके चाल-चालन से क्या दिखाई दे रहा था सर प्रेली बाद तो आतंग का कोई मसले ही नहीं था मतला उसके साथ में जो नाम डाले आतंग तो यह सुनके तो बहुत हेरानी हुए हाँ ATS की टीम जो आये थी रात में हमको तो पता ही नहीं कि ATS वाले हैं हम समझ गये तो पुलिस वाले हैं क्राइम बरांच के दिख रहे थे सभी लोग और वो आये थे उसके बाद में उन्होंने फेजान का कमरे का पूछे किमरे में गए और उससे सावाल जवाब किये हैं क्या सवाल कि उन्होंने क्या पूछा सर हम लोग तो एक तरफ खड़े थे और जो हम को बड़ी हिरानी हुए कि फेजान का इसा एकदम से इतने सारे लोग कैसे आ सकते बोच ले वॉटस आप स्टेटस की बात हो रही है की के 47 कि इस्टेटस लगाना कहीं अलग अलग इसलामिक जो Forsyige की वीडियो लगाना यह सब वीडियो भी वह लगाता था अपने वॉटसप स्टेटस पर सोशल मीडिया हां सर यह लगाता था हो उसको हीरो बनने का बहुत शोकता था वो काम में दुकान के काम में पड़ाई में तो वो नाम नहीं कमा पाया तो इसको किसी तरह फेमस होना था क्योंकि आप अगर उनकी एटीएस की वीडियो देखे हो गे कि उनके साथ में हस्ता हुआ गया ऐसा पड़ाई लुष बना वो यह भी अप दिखाई दे रहा है सर उसने कुछ किया नहीं उसने कुछ किया नहीं इस्टेटस पर होटो ये डाउनलूड कराई उसने अपडेट कराई इस ने कहा कि कुछ जिंदा कारतुस मिले हैं है अतियार भी मिले हैं यह सब चीजे भी मिली कार्टूस तो जुटस तो ज़ुके बार कर वसकेम hoping फ़िए उसके पास पास कागज बोगेयरा कुछ मिले कार्टूस का तो मैं मानी ने सकता सर कार्टूस तो जो यह पोणनकर रहे हैं ऱबू स्लेम और यासी भटकल जीसा बनना चाहता था वो थे उसके आइडियल हीरो हाँ सर हर किसी का एक आइडियल हीरो होता है अगर मैं बोलू कि मैं सलमान खान जैसा बनना चाहता हूं तो मेरे सल्मान खान से कोई connection है क्या मैंने तो बोल दिये कि मैं सल्मान खान जैसा बनने चाहते हैं सल्मान खाने का भिनेता है यासीन भटकल अभू सलेम आतंकी है उन्होंने अब एहम्दाबाद में सीरियल ब्लास्ट किये हैं यहां पर ATS के कर्मचारियों की अधिकारियों क तो उनके जैसा बनना यह तो बहुत ही मतलब बातंकी हो रही है आपका जाना अग्रे सरे सर दिखिए अगर मैं अकेला सड़क पर गुमता हो बोलूँआ कि मैं सल्मान खान को चाहता हूं तो कोई मुझे नोटिस नहीं करेगा कोई भी ने नोटिस करेगा हां अगर मैं एक परसन का नाम लूँगा और उसको अपने साथ जोडूँगा तो सर मेरे घर मीडिया भी आएगी पुलिस भी आएगी और मैं बराबर मेरा नाम लूँगा क्यों खंडवा से गिरफतार हुआ था जिसे कलकता एटियस लेकर गई है जेल में बंद है रकीब उससे भी मिलने ग सर देखो अगर आपका भाई किसी वज़े से जेल में चला जाएगा तो आप मिलने नहीं जाओगे भले वो कितना भी बड़ा किरुनेल हो उसको देखने जाएगा इनसान कि किस हाल में हो बस जो एटियस कह रही है कि वो लोन वुल्फ अटेक यानि कि एक अखेला आजमी ही उसे गुरुप की जरुवत नहीं होती वो अकेला ही अमला कर सकता है उसकी फिराक में तो दीके सर ये बात मैंने बोला हूँ आपको उसने किया नहीं है उसने फेमस होने के लिए सारी चीजों को गड़ा है क्योंकि उस पर कुछ एसा क्राइम जो है तो सावित तो हुआ नह जलता था इससे किसी को नुकसान हुआ नहीं है हां मैंने यह जरूर माना कि यह चीज नहीं करना था यह चीज हमने उसको समझाती भी थे हां मेरी अम्मी को दो बार जो है तो हाट अडेक आया है इस वज़े से हम घर पे उसको भागा नहीं सकते थे या फिर उसको मार नहीं सकते से सिफ समझा सकते दे इसी वएसे कि मा की जान नहीं चली याए यहीं वज़े थी कि हमने उसक много सकति नहीं कि वाइदा समझाते हैं जरूर थी कि इस से फायदा यह तो पस वह दरोब यह तो पिर वहापिस तीजिक को लोड़就是 तो अभी आप लोग आप जो पूरी जांच परताल कर रही है क्या कुछ कहेंगे जो दोशियों से कम से कम सजा तो मिलने चाहिए ना आप ऐसे लेखे से इनका इंटर्विय लेनाब उनका लाश्ट में राइजन का है इसे इसको बराबर दी जिए लेकिन सूनी संभा देना और फिर इसको atención रहे हैं tolerate घाना झाल एक हमारे साथ हम लोगों के साथ मेरे अम्मीं के साथ अब्बू के साथ, बेहनों के साथ, मेरी वाइफ के साथ, इतना अच्छा रहा कि सर, हम दिमाग में जो पूलिस की कीड़ा था, कि मतलब ये ऐसे होते हैं, घर में तोड़ खोड़ करते हैं, सर वाके में बहुत अच्छे रहे हैं ये लोग, और इन से हमने बहुत खुल के ये आपके भाई को, आपके बेटे को समझो, मिलने सर, वो सिर्फ हीरो बनने चाहरा था, और वो हीरो बन गया, उसका पूरा पेपरों में नाम आ गया, उसकी खुआश पूरी हो गई सर, उसकी तमन्ना ये ही थी, अगर आप इसको मारो, ठोको, जो भी करना है करोगे, आपको स बता रहे हैं कि दिमागी फितूर भी चल रहा था, कही ने कहीं, मगर हीरो जो फैजान ने चुने, वो गलच चुने, सल्मान खान जैसा की परिवार के रहे हैं, वो चुनता तो ठीक होता, मगर फैजान ने फेमस होनी के लिए चुना आतंग के हीरो यानिकी यासीन भठकल और अबू फैसल को, कैना आप रसन मुकेश के साथ, शुभाम गुपता, टीवी नाइन भारत वर्श, वोपा